world cup 2023 का कल पहला सेमीफाइनल का मुकाबला होने वाला है भारत और न्यूजीलैंड के बीच, जो खेला जाने वाला है मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में। और आपको बताएं, इस मुकाबले से पहले हुई न्यूजीलैंड टीम की प्रेस कॉन्फ्रेंस, जहां पर उनके तेज़ गेंदबाज lockie ferguson आए, उनसे बातचीत हुई और वहां बातचीत के दौरान उन्होंने बताया कि भारत के खिलाफ किस तरह न्यूजीलैंड टीम की तैयारियाँ चल रही है, भारत के खिलाफ क्या टीम की Planning होने वाली है, इसका भी कहीं ना कहीं हिंट दिया है lockie ferguson ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में। तो एक बार आपको बताते हैं कि आखिर प्रेस कॉन्फ्रेंस में lockie ferguson ने क्या कहा। हम हमारे प्रोसेस पर कायम रहते हैं, यह सुनने में घिसा पिटा लगता है, लेकिन इसी से हम संतुलन बनाए रखते हैं, हम अपने पैर ज़मीन पर बनाए रखते हैं। मुझे लगता है यह बेहद सकारात्मक बात है। वनडे मैचों में खासकर भारत के खिलाफ काफ़ी उतार चढ़ाव आते रहते हैं, इस गेम में भी कुछ भी अलग नहीं होने वाला है। हमें बस जितना हो सके खुद को मजबूत बनाए रखना है, हमें विकेट के साथ तालमेल बिठाना होगा, देखना होगा कि पिच पर कितना स्कोर अच्छा होगा और फिर उस स्कोर का बचाव करने के लिए अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास करना होगा। अगर हम पहले बल्लेबाजी करते हैं तो हमें स्कोर बोर्ड पर उतने रन बनाने की कोशिश करनी होगी जिसे हम अच्छा स्कोर मानते हैं। बहुत सारे भारतीय मैदान हाई स्कोरिंग हो रहे हैं। हमारी ओर से यह समझने की कोशिश की जा रही है कि पिच कैसी होगी और इस पर डिफेंडिंग और चेजिंग के लिहाज से क्या स्कोर हमारे लिए बेहतर होंगे। हमें बड़े ओवर्स देने से बचना होगा। 10 रन इधर और 10 रन उधर देना पारी के आखिरी में महंगा पड़ सकता है। यहाँ पे lockie ferguson ने एक बात सही करी कि भारत के जितने मैदान हो रहे हैं हर मैदान पे हाई स्कोरिंग मैचेस जा रहे हैं। कितनी बार अब 400 स्कोर बन चुका है, वर्ल्ड कप की हिस्ट्री का हाईएस्ट स्कोर बनते हुए हमने देखा। टीमें जो आ रही है 300 350 से कम में बात नहीं कर रही है। ऐसे में न्यूजीलैंड की भी यही सोच है कि वो अगर मैदान जो है वहाँ पे हाई स्कोरिंग रन खड़े करे अगर बोर्ड पे अगर पहले बैटिंग करती है, वरना अगर चेजिंग करने आती है न्यूजीलैंड की टीम तो उनकी कोशिश रहेगी कि इंडिया को लो से लो स्कोर पे जो है रोक दे और फिर उस टारगेट को काफ़ी आसानी से चेज कर ले। आपको बताया कि मुकाबला जो हो रहा है मुंबई के वानखेड़े में हो रहा है और वहाँ पे फर्स्ट इनिंग का जो एवरेज स्कोर है वो 261 है। यानी अगर न्यूजीलैंड की टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो कम से कम उनके माइंडसेट में ये होगा कि 350 तक बोर्ड पे खड़ा करे। लेकिन सामना हो रहा है भारत से जो वर्ल्ड कप में अभी तक किसी भी टीम को 300 का आंकड़ा भी छूने नहीं दे रही है। वही अगर चेजिंग करने आती है न्यूजीलैंड की टीम तो उनका माइंडसेट ये होगा कि वो भारतीय टीम को 300 से कम में ही रोक दे। वही भारतीय टीम जो पहले बैटिंग करके 300 350 से कम में बात ही नहीं कर रही और अभी तो लीग स्टेज के आखिरी मुकाबले में 400 रन का आंकड़ा पार कर कर आ रही है नीदरलैंड के खिलाफ। ऐसे में देखने वाला होगा कि कौन सी टीम की बैटल ज़रूर जीतती है, लेकिन ये मुकाबला काफ़ी टक्कर का होने वाला है। आपका क्या मानना है इस पर, कौन सी टीम किस पर भारी पड़ने वाली है, कौन सी टीम ये मुकाबला जीतने वाली है, मुझे फटफट से कमेंट जरूर बताइए। आप देखते toofan sports, इसको लाइक कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।